Hello everyone, welcome to my channel. तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें बताया जाता है कि जो हमारा बटलर है सेयान, वो अपना जो फेरोमोन्स है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करता रहता है। उसकी हेल्प के लिए मिस्टर यू रहते हैं और उसकी हेल्प करते रहते हैं। जहाँ पर वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है सेयान, क्योंकि वो अल्फ़ा डोमिनेट है, वही डोमिनेट अल्फ़ा का फेरोमोन्स ऐसा कंट्रोल कोई कर सकता है क्या? नहीं, बट वो होता नहीं और वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। यहाँ पर सेयान उसकी जो नॉटी हरकत है फिर से स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर मिस्टर यू उसको समझाने की कोशिश करते हैं कि नहीं, तुम क्या कर रहे हो, मैंने तो अभी तक अपना फेरोमोन्स ढंग से रिलीज़ भी नहीं किया और तुम्हारी ऐसी हालत हो रही है। और सियान है ना उस पर टूट पड़ता है और बोलता है कि नहीं, अब मुझसे नहीं हो सकता है। और दूसरे साइड वो बोलते हैं कि रियली तुम्हारी ऐसी क्यूट हरकत पे ना मैं क्या बताऊँ, तुम जब भी ये करते हो मिस्टर सियान मुझे बहुत ही क्यूट लगते हो। और वो जो अपना सर है वो रब करने लग जाता है उसके चेस्ट पे हमारा सियान बोलता है तुम्हें पता है यदि कोई और भी अल्फ़ा होंगे जो होटल पे आसपास रहेंगे, तुम यदि कंट्रोल नहीं कर पाओगे तो तुम्हें किसी भी तरीके से अपने आप को ट्रेन करना होगा इस चीज़ के लिए, वरना तुम्हारा फेरोमोन्स रिलीज़ हो सकता है। तो यहाँ पर सियान बोलता है कि पर अभी मैं कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ, प्लीज़ प्लीज़ आप मेरी हेल्प कर दो। और यहाँ पर समझाने की कोशिश करता है कि सियान you are pheromones बहुत ही तेज़ है, तुम ये सब क्या कर रहे हो, तुम एक ओमेगा हो, इसी वजह से तुम्हें ऐसा एक्साइटमेंट फील हो रहा है, पर तुम थोड़ा कोशिश करोगे तो मुझे लगता है कि ये तुम्हारे लिए हेल्पफुल रहेगा। बट यहाँ पर सियान रहता है वो रुकने का नाम ही नहीं लेता और बोलता है कि प्लीज़ आप मेरी हेल्प कर दो अभी बस के लिए। तो यहाँ पर वो इंटीमेट होने लग जाते हैं और क्योंकि हमारा सियान बहुत ही क्यूट रहता है तो उसके बार बार देख के वो बहुत ही ब्लश करता रहता है। मिस्टर यू बोलता है कि रियली मुझे समझ नहीं आता है कि तुम काम डाउन क्यों नहीं होते हो फर्स्टली, और तुम इतने ज़्यादा एक्साइटेड हो कि मैं क्या करूँ। और उसे वो बहुत ही सॉफ्टली किस करने लग जाता है, पर उसका किस कब अग्रेसिव हो जाता है पता ही नहीं चलता है। फिर लोग अपना इंटीमेट है वो कंटिन्यू करते हैं और उन दोनों का जो फेरोमोन्स है वो पूरे रूम में रहता है और उन लोग का जो रहता है इंटीमेट वो कंटिन्यू करते हैं ऑल नाइट। और फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हो जाती है जहाँ पर हमारा जो मिस्टर सीईओ है वो बेड पे रहता है और वो देखते हैं कि यहाँ पर सियान नहीं है। दूसरे साइड सियान शावर लेने जाता है और सोचता है कि मैं ऐसे कैसे हो सकता हूँ, मैं ऐसे ही रहा तो मेरा होटल में क्या इमेज रह जाएगा। वो बहुत ही गंभीर सोच में रहता है, मन में सोचता रहता है कि मैं सोचा था कि इस चीज़ के लिए वरी नहीं होगा, पर इस तरीके से मैं मिस्टर यू का इस्तेमाल कर रहा हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, ऐसा चलता रहा तो। और वो खुश होता रहता है कि नहीं मैं तो कम से कम मिस्टर यू के साथ हूँ। फिर अपने आप को होश में लाते बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं चल सकता, मैं अपने फेरोमोन्स के कंट्रोल में आकर मिस्टर यू को हर बार अपने हेल्प के लिए कह देता हूँ। और कितना डिसअपॉइंटेड होंगे ना वो कि मेरे में कोई प्रोग्रेस ही नहीं दिख रहा है उनको, उनको कितना बुरा लग रहा होगा कि वो मेरी हेल्प कर रहे हैं पर मैं, और वो बाहर निकलता रहता है। तभी वो देख सुनता है मतलब कि उसको कुछ आवाज़ आ रहा है, वो सरप्राइज हो जाता है कि क्या हुआ, और वो जल्दी जल्दी से भाग के वो किचन में जाता है और बोलता है कि सर क्या हुआ, आपको कुछ लगा तो नहीं ना। अब वो देखता है कि किचन में बहुत ही मेस फैला हुआ है, वो एग, जो एग है वो टूटा हुआ क्रैक हो गया है।
और किचन का बहुत गंदा हालत हुआ है। वो देख के बोलते हैं कि सर ये सब क्या हो रहा है? दूसरे साइड से मिस्टर यू बोलता है कि बस मैं तो तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट प्रिपेयर कर रहा था। और वो अपना जो जो पहना रहता है शर्ट उसको उठाते बोलता है कि आप दूर हटो, थोड़ी दूर, मतलब मैं सबको देख लूँगा। तो वो अपने हाथ को रोकते हुए बोलता है कि नहीं, यदि मैंने गंदा किया तो इसे मैं ही साफ़ करूँगा, एकदम जेंटलमैन की तरह। बोलता है कि मिस्टर सियोयान तुम बस काम डाउन रहो। और वो उसको क्लीन करने के लिए सिंक में बर्तन को डालता है तो उसका हाथ भी जल जाता है। यहाँ पर सियोयान बहुत गुस्से में रहता है, बोलता है कि सर आप बस दूर हो जाओ। तो उसकी जो ऐसी डरावनी बात सुन के वो बहुत डर जाता है, बोलता है कि हाँ हाँ वैसे जो तुम बोल रहे हो वैसे गुड आइडिया है। और वो पीछे हट जाता है। और कुछ देर बाद ब्रेकफास्ट रेडी हो जाता है, जहाँ पर सब लोग बहुत ही अच्छे से इंजॉय करते रहते हैं अपना ब्रेकफास्ट। पर दूसरे साइड जो हमारा मिस्टर यू है वो सोचता है कि यार ये गुस्से में कितना क्यूट लगता है, और बोलता है कि <clears throat> सेयान I am sorry जो मैंने किचन में, और वो उससे पहले कंप्लीट करता बोलता है कि थैंक यू सर, आपने यस्टरडे जो मेरी हेल्प किया, मुझे पता है आप मेरी हेल्प करते हो और मैं अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पाता हूँ, मैं आपको सेड्यूस करने लग जाता हूँ, I am sorry, मैं अपने आप को कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करता हूँ पर मुझसे हो नहीं पाता है। क्या आप थोड़ी और दिनों के लिए आप मेरी हेल्प कर सकते हो? मुझे डर है कहीं मैं होटल में मिस्टेक ना कर दूँ। आपको पता है ना कि मैं होटल में जॉब करना चाहता हूँ। ये सब बातें सुन के मिस्टर यू के होश उड़ जाता है, बोलते कि रियली जो कल रात हुआ वो उसे बस ये समझ रहा है कि एक्टिंग हो रहा है। आई I mean mean, वो मुझे सेड्यूस कर रहा है अपने फेरोमोन्स से, इसलिए क्योंकि ओमेगा का जो फेरोमोन्स है वो एक्साइटेड करता है अल्फ़ा को और अल्फ़ा उसके बदले रिएक्ट करता है ओमेगा फेरोमोन्स को। मतलब उसे ये लग रहा है कि मैं मैं सिर्फ उसके फेरोमोन से सेड्यूस हुआ हूँ, ऐसा वो सोच रहा है क्या? मतलब जो हम लोग फील किए थे वो ऐसा कोई फील था ही नहीं, वो बस अपना फेरोमोन्स को स्टेबल करने के लिए कह रहा था और मैं स्टूपिड क्या सोच रहा था। और बस उसके चेहरे के साइड देखता है और टेबल पर अपने हाथ को क्रिंज करते बोलता है कि नहीं मैं ऐसे कैसे सोच सकता हूँ। और वो बोलने लग जाता है कि मुझे पता है सर ये आपके लिए बहुत डिफ़िकल्ट होगा। तो वो रोकते हुए उसके हाथ को होल्ड करते बोलता है कि नहीं तुम मुझे जितना चाहे उतना यूज़ कर सकते हो, जो भी करना चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पर फिर वो लोग हॉस्पिटल के लिए निकल जाते हैं क्योंकि उसका डेली चेकअप होना रहता है। फिर यहाँ पर डॉक्टर उसको सजेस्ट करते हैं कि तुम्हारा जो है फेरोमोन्स बहुत काफ़ी हद तक स्टेबल है, तो तुम कंटिन्यू करना जो भी तुम कर रहे हो। और फिर वो कहता है कि देखो मैं भी कुछ टाइम के लिए बाहर हूँ तो मैंने तुम्हारे लिए डॉक्टर चेंज कर दिया है और वही तुम्हारा ट्रीटमेंट करेंगे। यहाँ पर तो बहुत ही सरप्राइज़ हो जाता है, बोलते हैं कि कौन है वो? उसके डॉक्टर बोलते हैं कि मेरा स्टूडेंट है, बहुत ही अच्छा है, डोंट वरी, मैंने तुम्हारी सिचुएशन के बारे में सब कुछ बता दिया, तो तुम टेंशन मत लो। यहाँ पर से बहुत ही रिलीफ महसूस होता है उसको। और फिर वो लोग वापस से होटल के लिए निकल जाते हैं, जहाँ पर से जो मिस्टर यू है बोलते हैं कि अभी टाइम है ना तुम्हारे होटल के वर्किंग आवर्स में, तो यहाँ पर बोलते हैं सियान कि हाँ अभी टाइम है। तो बोलता है तो ठीक है हम दोनों लंच साथ में करते हैं तुम्हारे काम में जाने से पहले। यहाँ पर सियान बहुत ही मना करते रहते हैं कि I am sorry sir, it's okay, वैसे भी आप बिज़ी होंगे तो मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यहाँ पर मिस्टर बोलते हैं कि आई टोल्ड यू ना, तुम मुझे जैसे इस्तेमाल करना चाहते हो वैसे कर सकते हो, तो तो क्या हम साथ में लंच कर सकते हैं। वो बहुत ही सरप्राइज़ हो जाता है और फाइनली उसे मना तो कर नहीं सकता है ना, तो वो बोलता है कि ठीक है हम सब मतलब हम दोनों साथ में लंच। और फिर वो दोनों एक शॉप पे रहते हैं जहाँ पर नॉर्मली बर्गर मिलता है, कोल्ड ड्रिंक्स मिलता है, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें मिलती हैं। तो वहाँ पर इससे यूँ बोलते हैं तो तुम्हें ये जगह अच्छा लगता है क्या? सियान बोलता है कि हाँ मुझे लगता है कि आप बर्गर पसंद नहीं करते, अब हैमबर्गर आप पसंद नहीं करते तो हम कहीं और भी जा सकते हैं। तो बोलता है कि नो नो इज़ ओके, मतलब ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हें पसंद है इज़ ओके. और बोलता है कि तुम इतना जल्दी मत करो खाने में, आराम से खाओ। तो बहुत ही अच्छे से हैमबर्गर है वो खाता रहता है, उसको देखता रहता है और बोलता है कि वैसे तो तुम्हें पता है ना कि तुम्हारे न्यू डॉक्टर हैं, पर मुझे लगता है तुम्हें अपने जो काम के बारे में ना कि तुम कहाँ काम करते हो उसी के बारे में उसे मत बताना, ठीक है, तुम्हारी सेफ्टी के लिए बोल रहा हूँ और कुछ नहीं है। और बस उसको खाते हुए देखता रहता है और बोलता है कि हम्म, ठीक है ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊँगा। वो कंटिन्यू खाता रहता है क्योंकि उसके कुछ खाने के टुकड़े रहते हैं उसके चिक पे लगा रहता है, तो उसको देख के बहुत ही स्माइल करता रहता है, उसे साफ़ कर देता है क्योंकि वो सडनली किया उसके चिक को साफ़ तो वो शॉक्ड हो जाता है और बोलता है कि इट्स ओके, तुम्हें कंफर्टेबल नहीं लग रहा होगा ना, कोई बात नहीं, तुम कंटिन्यू करो खाना। <laughs> और वो बहुत ही ब्लश करने लग जाता है। ऑब्वियसली कोई ऐसा सडनली एक्शन लेगा तो सा, सामने वाला तो शॉक्ड होगा ही। और फिर वो खाने लग जाते हैं क्योंकि वो अब बारी थी मिस्टर यू की, वो हैमबर्गर खाते रहता है और दूसरे साइड सियान बस उसको देखता है और हंसता रहता है, वो इतना ज़ोर ज़ोर से हंसता रहता है। तो यहाँ पर जो मिस्टर यू बोलते हैं कि हे तुम क्या देख रहे हो, तुम इतने तरीके से हंस क्यों रहे हो? वो बार बार बोलता है कि I am sorry मैं नहीं हंस रहा हूँ, वो आपको हैमबर्गर बिल्कुल सूट नहीं करता सर, पता नहीं क्यों, पर आप अच्छे नहीं लग रहे। और वो फिर से कंटिन्यू हंसने लग जाता है, बोलता है कि सर आप एंजॉय करिए, आप खाइए खाइए। तो बोलता है कि रियली तुम ऐसे हंसते रहोगे तो मैं कैसे खा सकता हूँ? बोलता है कि I am sorry sir, मैं बिल्कुल नहीं हंसूँगा। ऐसी छोटी मोटी जो मोमेंट रहते हैं वो हमेशा यादगार रहते हैं। फिर वापस से होटल में अपने काम के लिए वापस से आ जाता है, जहाँ पर वो डॉक्यूमेंट के लिए मैनेजर जो रहती है उनके पास आ जाता है। और क्योंकि मैनेजर जानती है ना कि उन लोगों का कुछ सीन चल रहा है, तो बोलते हैं कि मैंने सुना है कि तुम मिस्टर यू के साथ बाहर गए थे और तुमने लंच भी किया था, मुझे लगता है कि बहुत एक्सपेंसिव जगह होगा ना जहाँ तुम दोनों गए थे। तो यहाँ पर जो हमारा बटलर है बोलता है कि नहीं हम लोग बर्गर खाने गए थे। तो उस सोच में पड़ जाती क्या बर्गर, पर जैकमैन को तो बिल्कुल भी बर्गर पसंद नहीं है। पर मैनेजर को कौन बताएगा कि मिस्टर यू इसलिए खाए क्योंकि उसे बटलर को पसंद था उस जगह पे खाना। तो आज का पार्टी खत्म होता है। I hope you like this video.